हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। तो दोस्त, आज हम आप सबको I R E L के प्रीवियस ईयर के पेपर को दिखाएंगे। तो जिन स्टूडेंट का I R E L का पेपर लगा है दोस्त, वो ये वीडियो ज़रूर देख लें। और दोस्त, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहता हूँ, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और Electrical स्टूडेंट हैं तो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, ये क्वेश्चन आप सबके सामने आ गया है, तो चलिए हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है जो आपका, वो है निम्न विकल्पों में से एनालॉग मल्टीमीटर की तुलना में डिजिटल मीटर का एक नया लाभ क्या है। तो ऑप्शन है आपका, डिजिटल मीटर कभी-कभी अधिक गर्म हो सकता है। ऑप्शन नंबर टू है, एनालॉग मल्टीमीटर की तुलना में अधिक सटीक पाठ्यांक रीडिंग देता है। ऑप्शन नंबर तीन है, एनालॉग मल्टी टूल की तुलना में अधिक महंगा है। ऑप्शन नंबर फोर है, डिजिटल डिस्प्ले के चलते डिजिटल विकल्प का बैटरी जीवन कम हो सकता है। तो दोस्त, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option number two, analogue multimeter की तुलना में अधिक सटीक पाठ्यांक रीडिंग देता है। ठीक, चलिए next question, question number two पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, विद्युत केबल की स्थापना के लिए किस प्रकार के एहतियात महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण नहीं है। तो ऑप्शन है आपका पहला, आपातकालीन उपकरण, प्रकाश व्यवस्था, संचार और सिग्नल के लिए केबल और तारों को रसोई घर, गैली, लॉन्ड्री, श्रेणी ए और अन्य उच्च जोखिम वाले क्षेत्रों के मशीनरी स्थान से दूर रखा जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर टू है, स्थापन के दौरान क्षति और विसल्कन के से केबल को बचाएं। ऑप्शन नंबर तीन है, इन्हें इस तरह से स्थापित किया जाना चाहिए कि यह मूल ज्वाला मंदक गुणों के साथ हस्तक्षेप ना करे। और ऑप्शन नंबर फोर है, अंतर टर्मिनल और संधि जॉइंट इस तरह बनाए जाने चाहिए कि यह अपने मूल अग्नि प्रतिरोध गुणों को कम करे। तो दोस्त, इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केबल के परावैद्युत डाइइलेक्ट्रिक में प्रतिबल की समकारी प्रक्रिया को कहा जाता है। तो दोस्त क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपका केबल का विद्युत रोधन स्तर, ऑप्शन नंबर टू है केबल पर प्रस्कंद सामग्री स्पेस मटेरियल, ऑप्शन नंबर तीन है केबल की ग्रेडिंग, ऑप्शन नंबर फोर है केबल की दूरी। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, केबल की ग्रेडिंग। ठीक, चलिए next question, which parameter is not related to an AC circuit. तो ऑप्शन है आपका R M S value, option number two है Cultivation of wave, option number तीन है form factor, option number four है पीक टू पीक फैक्टर। तो जैसा कि आप लोग जान ही रहे होंगे आर एम एस वैल्यू आपका ए सी से रिलेट करता है, फॉर्म फैक्टर भी आपका ए सी से रिलेट करता है, पीक टू पीक वैल्यू भी ए सी से रिलेट करता है। तो जो आपका ये है कल्टीवेशन ऑफ वेव, ये ए सी से रिलेट नहीं करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के भार लोड की प्रवृत्ति अग्रगामी शक्ति गुणक का उत्पादन करता है? तो ये अग्रगामी शक्ति गुणक का मतलब ये है कि आपका ये लीडिंग पावर फैक्टर बोल रहा है। क्या बोल रहा है? लीडिंग लीडिंग पावर फैक्टर की बात कर रहा है। तो लीडिंग पावर फैक्टर किसका होता है? कैपेसिटर का होता है। तो कैपेसिटर की हिंदी होता है धारिता, कैपेसिटिव। ठीक, ऑप्शन नंबर वही एक एक करेक्ट। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सबका, यदि लाइन वोल्टता दो सौ बावन वोल्ट और लाइन धारा छः एम्पियर है तो त्रिकोण योजित डेल्टा कनेक्टेड थ्री कला फेज प्रणाली में कला वोल्टता क्या होगी? तो आपको देखिए कला वोल्टता पूछ रहा है, मतलब फेज वोल्टता पूछ रहा है और लाइन वोल्टता दिया है, ठीक है, और डेल्टा कनेक्शन है। तो दोस्त हम जानते हैं कि आपका जो डेल्टा कनेक्शन में जो वी एल होता है वही बराबर होता है आपके वी पी एच के। तो आपका जो फेज कला वोल्टता मतलब फेज वोल्टता पूछ रहा है और लाइन वोल्टता दिया है दो सौ बावन वोल्ट, इसका मतलब आपका जो फेज वोल्टता होगा वी पी एच वैल्यू होगा वो भी दो सौ बावन वोल्ट होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वी आई आर का पूर्ण रूप क्या है? तो वी आई आर का जो पूरा नाम है वो है वेल्केनाइज्ड इंडियन रबड़। ठीक, तो option number two is correct, vulcanised Indian rubber. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक स्वीकार सीमा के भीतर परिणाम पाने के लिए ऊर्जा मापी लगातार त्रुटियों को दूर करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपका ऊर्जा मापी की जांच, ऑप्शन नंबर टू है ऊर्जा मापी की आवश्यकता, ऑप्शन नंबर तीन है ऊर्जा मापी की विशेषता, ऑप्शन नंबर फोर है ऊर्जा मापी का अंशांकन। तो दोस्त इसको कहा जाता है ऊर्जा मापी का अंशांकन। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि 1800 मीटर लंबे तार में 90 ओम प्रतिरोध होता है तो 300 मीटर लंबे तार का प्रतिरोध कितना होगा? दोस्त बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है आप सबको। देखिए अठारह मीटर अठारह सौ मीटर लंबे तार का प्रतिरोध 90 ओम है, तो एक मीटर का पहले आप लोग निकाल लीजिए एक नियम से, नब्बे बाई अठारह सौ आ जाएगा।
ठीक, उसके बाद कितना पूछा, तीन सौ मीटर लंबे पूछ रहा है, इसे मल्टीप्लाई आप कर दीजिए तीन सौ का। तो ये देखिए तीन सौ से अठारह सौ पहले काटिए तो ये आ जाएगा सिक्स, और नब्बे को सिक्स से काटिए आ जाएगा पंद्रह। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू पंद्रह। ठीक, चलिए next question, question number ten. Question number ten है आपका, डीसी जनित्र की परिवर्ती हानि नियत हानि के बराबर हो तो इसकी दक्षता के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इस कंडीशन में दोस्त होगा क्या, आपका अधिकतम दक्षता इफिशियंसी प्राप्त होती है। Option number one is correct. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सबका, निम्न आकृति में किस प्रकार के डायोड को दर्शाया गया है? तो ये आप देखिए, ये आकृति को आप लोग देखिए। अब ये जो डायोड है दोस्त उसको हम कहते हैं फोटो डायोड। देखिए फोटो डायोड कुछ इसी प्रकार का होता है। देखिए इस पर लाइट पड़ती है, ठीक, इसी पर लाइट पड़ती है और हमारे ये प्रकाश को जनरेट करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी जनरेटर के स्लिप रिंग से बने होते हैं। तो दोस्त आपके जो डीसी जनरेटर होता है उसका स्लिप रिंग किस मटेरियल से बना होता है? वो बना होता है कर्षित कठोर तांबा, हार्ड ड्रॉन कॉपर, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में hard drawn copper. Option number four is correct. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the span value of an alternate alternation of the sine wave? तो इसका ऑप्शन है one fourth cycle of sine wave और ninety degree. Option number two है one third cycle part of sine wave और two thirty degree. Option number three है full cycle of sine wave of तीन सौ साठ अंश। ऑप्शन नंबर फोर है half cycle of sine wave of एक सौ अस्सी अंश। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सजावटी दीप और श्रेणी प्रकाश व्यवस्था प्रणाली के अनुक्रमिक स्विचन अर्थात चालू करने के लिए इस्तेमाल किए जा सकने वाले स्विच को कहा जाता है। तो दोस्त उस स्विच को हम कहते हैं tumbler switch. Option number two is correct. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सबका, semi direct lighting shaded system में वस्तु पर कितना प्रकाश आता है? तो देखिए सेमी डायरेक्ट लाइटिंग स्कीम में जो आपके वस्तु पर प्रकाश आता है दोस्तों आता है सिक्सटी से लेकर के नाइन्टी परसेंट। ये आपके यूटिलाइजेशन का क्वेश्चन है फर्स्ट चैप्टर का इल्यूमिनेशन से, इसको तो आप लोग जान ही रहे होंगे। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, आई ई ई के नियमों के अनुसार थ्री वायर डीसी परिपथ के धनात्मक के लिए गैर लचीले केबलों के कोर की रंग पहचान है। तो दोस्त उसका जो कोर रहता है मतलब थ्री वायर डीसी परिपथ में धनात्मक चिन्ह के लिए होगा वो लाल होता है। ठीक, ये तो आप जान ही रहे होंगे। आपका अगर डीसी सिस्टम है, अगर डीसी सिस्टम अगर टू वायर हम बोल दिए सिंगल फेज के लिए, तो जो आपका जो फेज होता है वो रेड होता है और जो आपका न्यूट्रल होता है वो ब्लैक से होता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध प्रतिरोध परिपथ में शक्ति पावर के बराबर होता है। तो शक्ति पावर किसके बराबर होगा? V into आई के, V into I वाट के बराबर होता है। जबकि ये क्वेश्चन गलत है, ये भी गलत है, चौथा तो गलत है ही, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस मशीन की पहचान करें जिसके हिस्से armature core, core core shaft yoke और द्विक परिवर्तक या कम्यूटेटर है। तो दोस्त ये सब होता है डीसी जनित्र में। देखिए डीसी जनित्र में आपका कोर भी होता है, योक भी होता है, कम्यूटेटर भी होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे परिणामित्रों में उच्च वोल्टता के लिए किस प्रकार के कुंडलन का उपयोग किया जाता है? तो दोस्त छोटे वोल्टता के लिए जो कुंडलन उपयोग किया जाता है उसको हम कहते हैं पथार, पंथारक तरक कुंडलन। हिंदी पूरा हो गया, इस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the turning of twisting moment of a force about an axis is called. तो दोस्त इसको हम कहते हैं टॉर्क, ठीक। स्लिप, स्पीड, कपलिंग ये सब नहीं कहते हैं, टॉर्क कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदत्त आकृति में किस प्रकार की तार स्थापना, स्थापन वायरिंग प्रणाली को दर्शाया गया है? तो ये देखिए आप लोग ये डायग्राम देखिए और आपको पहचानना है कि ये वायरिंग किस टाइप की है। तो ये मेरे हिसाब से जॉइंट बॉक्स होनी चाहिए, ठीक। हाँ, तो इसका करेक्ट आंसर भी है जो आपके जॉइंट बॉक्स तार स्थापन प्रणाली है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सबका, which of the following is not an effect of single phasing in a three phase, three phase induction motor. तो ऑप्शन है आपका motor current is increase 2.5 times to average current. Option number 2 है motor will continue run from running position. Option number third है motor can not be increasing the heating. Option number 4 है motor can not be started from stop position. तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर 2 है, motor will continue run from running position, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 पर चलते हैं। उस परिपथ के शक्ति गुणक की प्रवृत्ति क्या है जिसकी वोल्टता और धारा तरंग रूप के नीचे आरेख में दर्शाया गया है? तो ये वेवफॉर्म आप लोग देखिए, ये ऊपर का जो वेवफॉर्म है वोल्टेज का है और जो उसके जस्ट नीचे का है वो करंट का है। इस वेवफॉर्म को आपको देखकर पहचानना है कि किस प्रकार का तरंग रूप मतलब वेवफॉर्म दर्शाया गया है। तो देखिए वोल्ट जो वोल्टेज है वो देखिए करंट से 90 डिग्री लीड है, तो इसका मतलब करंट जो है वोल्टेज से 90 डिग्री लैग है। तो जो 90 डिग्री लैग होता है वो किसमें होता है, पश्चगामी लैगिंग होता है। Option number third is correct है, ठीक।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बैकलाइट एक है, तो ऑप्शन है आपका अर्धचालक, ऑप्शन नंबर टू है इंसुलेटर, ऑप्शन नंबर थर्ड है कंडक्टर, ऑप्शन नंबर फोर है सुपर कंडक्टर। तो दोस्त आपका जो एक बैकलाइट होता है वो इंसुलेटर के श्रेणी में रखा जाता है। Option number two is correct है, ठीक। चलिए next question, question number twenty five, कौन सी मशीन डीसी विद्युत शक्ति को यांत्रिक शक्ति में परिवर्तित करती है? तो ऑप्शन आपका एसी जनित जनरेटर, ऑप्शन नंबर टू है एसी मोटर और ऑप्शन नंबर थर्ड है डीसी जनित, ऑप्शन नंबर फोर है डीसी मोटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर वो है डीसी मोटर। क्वेश्चन क्या कहा था, कौन सी मशीन डीसी विद्युत शक्ति को यांत्रिक शक्ति में परिवर्तित करती है? तो आपको डीसी को मैकेनिकल एनर्जी में जो चेंज करता है वो डीसी मोटर ही करता है, क्योंकि डीसी लेता है, डायरेक्ट करंट लेगा और उसको मैकेनिकल में चेंज कर देगा, ठीक है। चलिए next question, which type of material is not use to create earthing rods? तो अर्थिंग रॉड्स के लिए कौन से मटेरियल का उपयोग हम नहीं करते हैं? तो ऑप्शन आपका carbon bounded polymer, option number two है stainless steel, option number third है galvanise iron, option number four है copper bounded to steel option. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है option number one carbon bounded polymer, option number one correct सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत की गति कितनी होती है? तो आपकी करंट की स्पीड को बताना है। तो दोस्त आपका जो करंट की स्पीड होता है इसमें देखिए ऑप्शन नंबर वन सही है, एक लाख छियासी हज़ार मील पर सेकेंड। ये क्वेश्चन देखिए दोस्त अपने आप में बहुत ही यूनिक है, अधिकांश लोग इसका आंसर नहीं दे पाएंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है एक लाख छियासी हज़ार मील पर सेकेंड आपकी करंट की स्पीड होती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आईईई नियमन वर्ण अभिनिर्धारण आईईई रेगुलेशन कलर आइडेंटिफिकेशन के अनुसार थ्री फेज एसी परिपथ का वाई फेज होता है। दोस्त आपका जो थ्री फेज एसी परिपथ होता है इसमें आर वाई बी, सीधा सीधा आर का मतलब ही होता है रेड, वाई का मतलब होता है येलो, बी का मतलब होता है ब्लू। तो दोस्त आपका वाई फेज पूछ रहा है, वाई फेज जो होगा येलो मतलब पीला, option number two is correct, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्ध तरंग दृष्टिकारी जा तरंग का आकृति गुणक फॉर्म फैक्टर क्या होगा? तो दोस्त अर्ध तरंगकारी जो हमारा हाफ वेव रेक्टिफायर का साइन वेव होता है उसका जो फॉर्म फैक्टर होता है वो होता है पाई बाई टू होता है, ठीक। ये बेसिक का क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि अधिकतम वोल्टता तेईस रूट में टू वोल्ट है तो एक जा तरंग के शिखर गुणक का मान क्या होगा? तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा option number four, one point four one four.
चलिए next question, question number thirty one पे चलते हैं। किस परिपथ को शॉर्ट सर्किट फॉल्ट और ओवरलोड से बचाने के लिए किस उपकरण डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो दोस्त शॉर्ट सर्किट फॉल्ट और ओवरलोड से बचाने के लिए हम एमसीबी का उपयोग करते हैं। Option number one is correct है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रवर्तक स्टार्टर के बिना डीसी मोटर के चालू होने पर क्या होता है? तो ऑप्शन है उच्च पक्ष, उच्च पक्ष विद्युत वाहक बल का उत्पादन। ऑप्शन नंबर टू है स्टेटर के माध्यम से उच्च धारा प्रवाह। ऑप्शन नंबर थर्ड है आर्मेचर को क्षति नहीं पहुंचाती। ऑप्शन नंबर फोर है आर्मेचर में प्रतिरोध बढ़ जाता है। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है वह ऑप्शन नंबर टू है, स्टेटर के माध्यम से उच्च धारा प्रवाह। ठीक, चलिए next question, question number thirty three पे चलते हैं। What would be the speed of an induction machine operating in generation mode? तो दोस्त ऑप्शन है आपका run equal the synchronous speed, option number two है no effect of synchronous speed, option number third है run above the synchronous speed, option number four है runs below the synchronous speed. तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है run above the synchronous speed. ठीक, ऐसा ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपका इंडक्शन मोटर जो है वो जनरेटिंग मोड में कब वर्क करेगा। जब दोस्त आप लोग जानते हैं इंडक्शन मोटर का जब स्लिप निगेटिव आएगा तभी आपका इंडक्शन मोटर जनरेटिंग मोड में कार्य करेगा। तो स्लिप का फार्मूला जो होता है वो होता है N S minus N R upon N S. जब देखिए जब एन आर की वैल्यू मतलब रोटर की स्पीड की वैल्यू आपके एन एस सिंक्रोनस स्पीड से ज़्यादा होगा तभी आपके स्लिप वैल्यू निगेटिव आएगी और तभी जाकर के rotor induction motor generating generation mode में कार्य करेगा। तो इसलिए दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा runs above the synchronous speed. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है डीसी मोटर के लिए कितने प्रकार के बिंदु प्रवर्तक पॉइंट स्टार्टर उपलब्ध है? तो ऑप्शन है आपका वन प्रकार, ऑप्शन नंबर टू है थ्री प्रकार, ऑप्शन नंबर थ्री है टू प्रकार, ऑप्शन नंबर फोर है फोर प्रकार। तो इसका जो करेक्ट आंसर वो ऑप्शन नंबर टू है टू प्रकार। ठीक, सॉरी थ्री प्रकार। ठीक, two point starter, three point starter, four point starter. चलिए next question, question number thirty five पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है वोल्टता का आरएमएस मान 230 रूट में टू वोल्ट है, तो एसी परिपथ में वोल्टता का शिखर मान पीक टू पीक वैल्यू क्या होगी? तो दोस्त क्वेश्चन बहुत ही आसान है, जैसा कि हम लोग फार्मूले से लगाते हैं। आरएमएस वैल्यू बराबर क्या होता है, maximum value V M by root two होता है। तो यहाँ पे देखिए आरएमएस वैल्यू का मान दिया है 230 रूट में टू दिया है, वी एम की वैल्यू दोस्त आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, वी एम की वैल्यू पूछ रहा है। तो कुछ नहीं करना है, इसे रूट में टू का मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए कुछ इस प्रकार, तो वी एम बराबर 230 Root two into root two. इसको जब सॉल्व करेंगे आपका छः सौ साठ वोल्ट आएगा। Option number one is correct हो जाएगा, ठीक। चलिए next question, question number thirty six पे चलते हैं। दिष्ट धारा डीसी आपूर्ति की गलत ध्रुवता से विद्युत अपघट्ट प्रकार के संधारित्र के जुड़ने पर क्या होता है? तो दोस्त क्या होता है, ऑप्शन है आपका संधारित्र अप्रभावित रहता है, दूसरा है ऑप्शन संधारित्र विपरीत दिशा में काम करता है, ऑप्शन नंबर थर्ड है संधारित्र ठीक से काम करता है, ऑप्शन नंबर फोर है संधारित्र अस्थायी रूप से क्षतिग्रस्त हो जाता है। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर है संधारित्र अस्थायी रूप से क्षतिग्रस्त हो जाता है, ठीक। चलिए next question, question number thirty seven पे चलते हैं। डीसी जनरेटर का कौन सा घटक दिक् परिवर्तक कम्यूटेटर पर आरोपित किया जाता है जो आर्मेचर कुंडली से धारा को एकत्र करता है? तो दोस्त ऑप्शन है आपका शाफ्ट, ऑप्शन नंबर टू है तरंग ध्रुव इंटरपोल, ऑप्शन नंबर थर्ड है आर्मेचर कोर, ऑप्शन नंबर फोर है कार्बन ब्रुश। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है कार्बन ब्रुश। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग याद रखिएगा। देखिए आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, बड़े उद्योगों में शून्य भार स्थिति में तुल्यकालिक मोटर के संचालन का उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन है आपका अतिरिक्त शक्ति का उपभोग करना, ऑप्शन नंबर टू है एक सोकेल के रूप में काम करना, ऑप्शन नंबर थर्ड है शक्ति गुणक में सुधार करना, ऑप्शन नंबर फोर है शक्ति निर्धारण में सुधार करना। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है शक्ति गुणक में सुधार करना, ठीक है। चलिए next question, question number thirty nine, को कम करने के लिए शक्ति परिपथ में, ये क्वेश्चन तो क्लियर नहीं है तो चलिए इसको हम कराते भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्न में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे सरल और सबसे सस्ता फिल्टर परिपथ है? तो दोस्त इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे सरल और सबसे सस्ता फिल्टर कौन है? ऑप्शन आपका श्रेणी प्रेरक फिल्टर, ऑप्शन नंबर टू है choke input LC filter, option number third है संधारित्र input filter, option number four है आरसी फिल्टर। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है संधारित्र इनपुट फिल्टर, ठीक। चलिए next question, question number forty one, a current transformer with split core when use in conjunction with a recording meter is called as. तो ऑप्शन आपका energy meter, option number two है frequency meter, option number third है clamp meter, option number four है वाट मीटर। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर वो है option number third clamp meters, ठीक है। Next question, question number forty two, उच्च गति प्रत्यावर्तित में किस प्रकार का घूर्णक रोटर प्रयुक्त होता है? तो दोस्त आपका जो उच्च गति प्रत्यावर्तक में होता है उसमें बेलनाकार ध्रुव प्रकार का रोटर प्रयोग होता है, सिलेंड्रिकल टाइप का, ठीक है। चलिए next question, question number forty three, AC आपूर्ति से काम करने के लिए छोटे आकार के साथ उच्चतर धारिता के लिए किस प्रकार का संधारित्र बनाया जा सकता है? तो संधारित्र बनाया जो जाता है उसको कहते हैं सिरेमिक संधारित्र। इसमें कट हो गया है। चलिए next question, question number forty four, किस वायरिंग का उपयोग मुख्य रूप से मनोरंजन या विश्राम के उद्देश्य से किया जाता है? तो ऑप्शन आपका go down wiring, option number two है hostel wiring, option number third है home theatre wiring, option number four है बेडरूम वायरिंग। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर वो है होम थिएटर वायरिंग। इस वायरिंग का उपयोग मुख्य रूप से मनोरंजन के लिए किया, मनोरंजन और विश्राम के उद्देश्य से किया जाता है। ठीक है, चलिए next question, question number forty five, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता होने पर या बहुध्रुवीय चुंबकीकरण के लिए किस प्रकार के चुंबकीकरण विधि का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन आपका परंपरागत चुंबकीकरण विधि, ऑप्शन नंबर टू है स्थैतिक चुंबकीकरण विधि, ऑप्शन नंबर थर्ड है स्थैतिक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र, ऑप्शन नंबर फोर है धनात्मक चुंबकीय क्षेत्र। तो इसका जो करेक्ट आंसर है धनात्मक चुंबकीय क्षेत्र। ठीक, चलिए next question, question number forty six, aviometer का उपयोग को मापने के लिए किया जाता है? तो दोस्त एवियोमीटर का उपयोग एम्पियर वोल्ट प्रतिरोध को मापने के लिए किया जाता है। इसको याद रखिए, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए next question, question number forty seven, जब भार लोड की बिजली की मांग पावर डिमांड बढ़ जाती है तो दो या अधिक ट्रांसफार्मर का परिचालन किस रूप में किया जाता है? तो ऑप्शन आपका स्टार, ऑप्शन टू है श्रेणी, ऑप्शन नंबर थर्ड है डेल्टा, ऑप्शन नंबर फोर है समांतर। तो दोस्त इसका जो करेक्ट आंसर है ट्रांसफार्मर, आप लोग ये क्वेश्चन बहुत अच्छे ढंग से पढ़े होंगे, उसको हम समांतर में प्रचलित करते हैं। ठीक है, चलिए next question, question number forty eight, तड़ित लाइटिंग स्ट्रोक से उपकरणों की सुरक्षा के लिए जिस सुरक्षात्मक उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे कहा जाता है। तो दोस्त उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं लाइटिंग अरेस्टर। ठीक, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर थर्ड है, जिसको हिंदी में कहते हैं तड़ित रोधक या फिर lightning arrester. Option number third is correct है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों हम आपके फिफ्टी क्वेश्चन कराएंगे इस वाले वीडियो में। तो अभी आप आ गए हैं फोर्टी नाइन क्वेश्चन पर। तो दस ओम के चार प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़े हैं तो कुल प्रतिरोध की गणना कीजिए। तो इसमें कुछ नहीं करना है, आपको समांतर में जुड़े हैं तो वन बाई, इसको तो आप लोग कर ही लेंगे, electrical स्टूडेंट है इतना तो कर ही लेंगे। तो one by ten plus one by ten ऐसे चार बार करना है, फिर लास्ट में से उलट देना है, इसका जो करेक्ट आंसर आएगा टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। या फिर ऐसा करिए, दस ओम के सेम प्रतिरोध है चार है, तो सीधा सीधा दस में चार को भाग दीजिए, टू पॉइंट फाइव ओम आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबका आज का लास्ट क्वेश्चन। तो ये है क्वेश्चन आप सबका, किस आकार के तार में उच्चतम धारा को वहन करने की क्षमता होती है? तो वो होती है फोर गेज के तार में। Option number one is correct है। ठीक, तो आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है दोस्त। और उससे पहले एक बात और कहना चाहूँगा, अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, अगर लगा हो आप सबके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल है, तो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में।
और तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक है, उस लिंक के माध्यम से आप लोग हमसे टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइए ताकि आगे वाली हमारी सारी वीडियो आप तक पहुंचते रहे। हम दोस्त I I E R L I R E L पर और भी बहुत सारे एग्जाम जो भी आपके होते हैं उनका previous year पे वीडियो बनाते रहते हैं, तो उनके नोटिफिकेशन सभी आपकी जो सरकारी वैकेंसी नोटिफिकेशन होते हैं, कुछ भी होता है उन पर वीडियो बनाते रहते हैं। खासकर हमारा जो चैनल है वो सिर्फ Electrical स्टूडेंट के लिए है और जो डिप्लोमा किए हैं तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ही ये चैनल बना है। तो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमसे जुड़िए ताकि हम अपने आप में मोटिवेट रह सकें और आप सबके लिए ऐसी वीडियो आगे लाते रहें। तो ठीक है दोस्त, आज के वीडियो देखने के लिए पूरा बहुत बहुत धन्यवाद।